Hey guys, मैं हूँ अंश्री और आप देख रहे हैं Hindi Tech HD आज की इस वीडियो में हम comparison करेंगे Vivo V20 Pro और Realme X3 के बीच और देखेंगे कि इन दोनों डिवाइसिस में से कौन सा डिवाइस बेस्ट है और साथ ही बात करेंगे फोन के कैमरा, परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बॉडी, फीचर्स, कम्मुनिकेशन चिप्स और प्रैजिस के बारे में और आखिर में मैं बताऊंगे आपको कि मेरे एकॉर्डिंग हैं कौन सा डिवाइस बेस्ट है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देवी के चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं फोन के कैमरा की स्टार्ट करते हैं रेर कैमरा से, तो V20 Pro में है ट्रिपल कैमरा सेटप जिसमें 64MP का वाइड कैमरा, 8MP का अल्टरा वाइड कैमरा और 2MP का देप सेंसर और Realme X3 में है Quad कैमरा का सेटप जिसमें 64MP का वाइड कैमरा, 12MP का टेली फोटो कैमरा, 8MP का अल्टरा वाइड कैमरा और 2MP का मैक्रो कैमरा तो यहां वीनर है X3 चलिए बात करते हैं front camera की तो यहां दोनों हे devices में है dual camera setup V20 Pro में है 44MP wide camera, 8MP ultra wide camera और Realme X3 में है 16MP wide camera और 8MP ultra wide camera तो यहां पर winner है V20 Pro बात करते हैं camera के features की V20 Pro में है dual LED, dual tone flash, HDR और panorama और X3 में है LED flash, panorama और HDR तो यहां winner है V20 Pro और बात करें video recording की तो V20 Pro record करता है 4K video 30fps पे 1080p video 30 और 60fps पे gyro electronic camera stabilization के साथ और Realme X3 record करता है 4K video 30 और 60fps पे 1080p video 30 और 60fps पे और slow motion 720p 960fps पे gyro electronic image stabilization के साथ तो यहां winner है Realme X3 चलिए बात करते हैं performance की स्टार्ट करते हैं operating system से तो यहां दोनों हे devices में है Android 10 का support इसलिए यहां पे है tie और बात करें user interface की तो V20 Pro में है funtouch 11 और Realme X3 में है Realme UI तो यह आपकी personal choice है कि आपको इन दोनों UI में से कौन सा UI पसंद है तो मैं यहां करते हूं tie चलिए अब बात करते हैं processor की V20 Pro में है Snapdragon 765G और Realme X3 में है Snapdragon 855 Plus तो यहां बात करें GPU की तो V20 Pro में है Adreno 620 और Realme X3 में है Adreno 640 तो यहां भी बात करते हैं clock speed की V20 Pro में है Octocore Cryo 475 Prime जिसकी clock speed है 2.4 GHz की और Realme X3 में है Octocore Cryo 485 जिसकी clock speed है 2.96 GHz की तो यहां winner है Realme X3 क्योंकि इसकी clock speed जादा है और बात करें RAM की तो V20 Pro में है 8GB RAM और Realme X3 में है 6GB RAM और Realme X3 में है 6GB RAM options चलिए बात करते हैं internal storage की तो V20 Pro में है 128GB UFS 2.1 internal storage और X3 में है 128GB UFS 3.1 storage तो यहां winner है Realme X3 क्योंकि इसमें है faster reading & writing speed और बात करें external storage की तो दोनों ही devices में आपको कोई external storage नहीं मिलती इसलिए यहां पे है tie चलिए अब बात करते हैं display की स्टार्ट करते हैं display की size से V20 Pro में है 6.44 inches की display और X3 में है 6.6 inches की display तो bigger display size के कारण यहां winner है X3 बात करते है screen to body ratio की V20 Pro में ratio है 85% और X3 में ratio है 84.7% तो यहां winner है V20 Pro चलिए अब बात करते है resolution की तो यहां दोनों है devices में Full HD Plus की display इसलिए यहां है tie और बात करें display type की तो V20 Pro में है AMOLED display with HDR10 और Realme X3 में है IPS LCD display with 120 Hz refresh rate तो यहां winner है X3 क्योंकि 120 Hz की refresh rate आपको देगी better viewing experience चलिए अब बात करते हैं body की स्टार्ट करते हैं devices की thickness से तो V20 Pro की thickness है 7.4 mm और Realme X3 की thickness है 8.9 mm तो यहां winner है V20 Pro और बात करें weight की तो V20 Pro का weight है 170 grams और X3 का weight है 202 grams तो lighter weight की कारण यहां भी winner है V20 Pro और बात करें protection की तो V20 Pro में है Goyla Glass 6 और X3 में है Goyla Glass 5 तो यहां भी winner है V20 Pro क्योंकि इसमें आपको मिलता है new generation का Goyla Glass चलिए अब बात करते हैं build quality की तो V20 Pro में है plastic back और plastic frame और X3 में है glass back और plastic frame तो glass back के कारण यहां winner है Realme X3 बात करें SIM की तो यहां दोनों ही devices में है dual nano SIM slot इसलिए यहां है tie चलिए अब बात करते हैं features की स्टार्ट करते है fingerprint scanner से V20 Pro में है under display fingerprint scanner और X3 में है side mounted fingerprint scanner तो यहां winner है V20 Pro और बात करें sensors की तो यहां दोनों ही devices में है accelerometer, zero, proximity और compass इसलिए यहां पे है tie चलिए अब बात करते हैं battery की V20 Pro में है 4000 mAh की battery और X3 में है 4200 mAh की battery तो larger battery के कारण यहां winner है Realme X3 और बात करें charging speed की तो V20 Pro में है 33 watts की fast charging और X3 में है 30 watts की fast charging तो यहां winner है V20 Pro चलिए बात करते हैं loudspeaker की तो यहां दोनों ही devices में आपको मिल जाते है normal speakers इसलिए यहां है tie और बात करें headphone jack की तो यहां दोनों ही devices में आपको कोई headphone jack नहीं मिलते इसलिए यहां भी है tie चलिए अब चलते हैं communications की तरफ स्टार्ट करते हैं wireless LAN से तो यहां दोनों ही devices में है dual band wifi, wifi direct and hotspot इसलिए यहां है tie और बात करें Bluetooth की तो यहां भी दोनों ही devices में 5th generation का Bluetooth इसलिए यहां भी है tie चलिए अब बात करते हैं GPS Chips की तो V20 Pro में है AGPS, Glowness, Galileo, BDS और X3 में है AGPS, Glowness, Galileo, BDS, QZSS तो extra chips के कारण यहां winner है X3 और बात करने USB connectivity की तो यहां दोनों ही devices में है 2nd generation का Type-C Reversible Connector लेकिन V20 Pro में आपको मिलता है USB OTG का support भी तो यहां winner है V20 Pro चलिए अब आखिर में बात कर लेते हैं phone के prices की तो international market में दोनों ही devices का price है 400 US dollar और Indian market में V20 Pro का price है 30,000 rupees और X3 का price है 27,000 rupees तो अब सबसे आखिर में बात करते हैं इस वीडियो के conclusion की तो यहां camera में winner है Realme X3 performance में winner है Realme X3 display में winner है Realme X3 body segment में winner है V20 Pro features में winner है Realme X3 communications में winner है Realme X3 और prizes में भी winner है Realme X3 तो अभी आपको decide करना है कि आपको इन तोनों devices में से कौन सा device अच्छा लगा और मुझे भी comments में जरूर बताए So thank you guys for watching this video अगर आपको हमारा content अच्छा लगा तो वीडियो को like और share कीजिए और प्लीज चैनल को जरू सब्सक्राइब करें अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं Facebook पे तो हमारी Hindi Tech HD पेज को जरू लाइक करें और अगर आप मुझे Instagram पे follow करना चाहते हैं तो मेरी ID है स्क्रीन पे मैं भू अंजली मैं मिलती हूँ आप जब भी next वीडियो में तब तक के लिए बाई आप लाइब करें